बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश में होने वाले उपचुनाव की। इससे पहले ही I N D I A block में फूट की खबर आ रही है। सूत्रों के मुताबिक यूपी उपचुनाव congress और samajwadi party साथ नहीं लड़ेगी, congress ये चुनाव लड़ेगी ही नहीं, ये खबर आ रही है। samajwadi party से मीरापुर सीट चाहती थी congress, लेकिन बिना बात के ही एस पी ने अपनी इस सीट पर भी कैंडिडेट दे दिए। एस पी ने congress को सिर्फ गाजियाबाद और khair seat ही दी है। congress खुद चुनाव न लड़कर एस पी को बाहर से समर्थन कर सकती है। तो ये बड़ी खबर आ रही है, सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि जिन नौ सीटों पर उपचुनाव होना है, जिनमें से कुछ सीटों के लिए तो samajwadi party की ओर से कैंडिडेट की अनाउंसमेंट पहले ही हो गई थी। आ, मीरापुर सीट जिस पर congress की नजर थी, ये सीट भी congress को नहीं मिलने वाली है। samajwadi party ने सिर्फ दो सीट गाजियाबाद और खैर ही congress के लिए छोड़ी और कहा जा रहा है कि यहीं पर बात बिगड़ गई है और samajwadi party के साथ मिलकर congress चुनाव नहीं लड़ेगी। और खबर ये आ रही है कि congress बाहर से अब समर्थन दे सकती है, samajwadi party के कैंडिडेट को समर्थन दे सकती है। राजीव सिंह हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। राजीव, क्या खबर आ रही है अंदर से और जो अभी जो बातें हैं सूत्रों के हवाले से, ये कितनी पुख्ता कही जा सकती हैं?
देखिए, बीते लोकसभा चुनाव में सपा और congress गठबंधन को मिली बड़ी सफलता के बाद congress उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा उपचुनाव में भी बढ़ चढ़कर तैयारी कर रही थी। congress ने सभी दस सीटों पर अपने प्रभारियों की नियुक्ति कर दी थी और बड़े नेताओं को इन सीटों पर जीत की जिम्मेदारी सौंपी थी। लेकिन इस दौरान हरियाणा में आए चुनाव परिणाम के बाद samajwadi party ने congress की जो कमेटी थी, जो सीट डिसाइड करती थी, कोऑर्डिनेशन कमेटी, उसकी बिना बैठक के ही उम्मीदवारों का नाम का ऐलान कर दिया, क्योंकि congress पहले से ही ये चाहती थी कि जिन पिछले चुनाव में जिन सीटों पर samajwadi party की हार हुई है वो सीटें congress को दी जाएं, congress उस पर चुनाव लड़े, कम से कम मीरापुर जैसी सीट हर हाल में मिले। लेकिन मीरापुर समेत सभी सीटों पर सिर्फ गाजियाबाद और खैर को छोड़कर samajwadi party ने ऐलान कर दिया है, जिसके चलते अब congress ने फैसला किया है कि उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा उपचुनाव में congress चुनाव नहीं लड़ेगी और गठबंधन धर्म का पालन करते हुए वो samajwadi party का सपोर्ट करेगी।
ठीक है जी, धन्यवाद राजीव इस वक्त पूरी जानकारी देने के लिए। तो samajwadi party के कैंडिडेट को congress समर्थन करेगी, खुद अपना कैंडिडेट उपचुनाव में congress की ओर से नहीं उतारा जाएगा। ये एक बड़ा फैसला congress की ओर से लिया गया है। अभी तक सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है।